हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल STUDY WITH Anas में। और आज हम पढ़ने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट जो कि क्वेश्चन बनते हैं, लगातार आते हैं, जो पूछे जाते हैं क्वेश्चन भूगोल के, संपूर्ण भूगोल के क्वेश्चन ये हम सीरीज चला रहे हैं। इसमें हम 400 क्वेश्चन कराएँगे और आज हम केवल सिर्फ 40 क्वेश्चन कराएँगे। तो आपको चाहिए कि इस पूरी क्लास को आप देखें। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं इस क्लास को। देखिए पहला क्वेश्चन, जो पहला क्वेश्चन है वो पूछा है कि भाई नीचे दिए गए पत्तनों, मतलब होता है कि जो बंदरगाह थे में से मुगल काल में सबसे बड़े पत्तन मतलब बंदरगाह का नाम क्या था? हुगली, चटगांव, ठीक है, बालासोर या सूरत। इसका हमें सही आंसर बताना है। और जो पहले का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा डी, सूरत। चलिए अगला हम क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या पूछा है इन्होंने। अगला क्वेश्चन है कि बंगाल की खाड़ी में, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये मैंने आज ऐड किए हैं कि बंगाल की खाड़ी में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की बारंबारता किस मौसम में सबसे अधिक होती है? ये ठीक है, मानसून मौसम, गर्मी के बाद, सर्दी में या पतझड़ में। ठीक है फ्रेंड, और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, क्या, सर्दी में। किसकी बारंबारता अधिक होती है? उष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की बारंबारता सर्दी के मौसम में अधिक होती है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या पूछा इन्होंने कि भारत के कोयला, ठीक है, भारत के कोयला निचायों का मुख्य स्रोत कौन सा शैल समूह है? ठीक है, गोंडवाना शैल समूह, विंध्यन शैल समूह, धारावाड़ शैल समूह या अरावली शैल समूह, ये हमसे पूछा है और इसका हमें सही आंसर बताना है। जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, क्या गोंडवाना शैल समूह इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में वह कौन सा राज्य है, ठीक है, भारत में वह कौन सा राज्य है जहाँ वर्ष में सबसे अधिक वर्षा होती है और जो, ठीक है, 1500 मेगावाट से अधिक वार्षिक उत्पादन में शत प्रतिशत पन बिजली पैदा करता है? मेघालय है, केरल, नागालैंड, असम, ये हमसे पूछा है। और इसका जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड फोर का हो जाएगा ये मेघालय, इसका सही आंसर हो जाएगा। आई होप ये आपका सबका सही हुआ होगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। हमारे देश में प्रमुख वनस्पति कौन सी है? पतझड़ वन, वर्षा वन, कांटेदार झाड़ियां या सवाना, ये हमसे पूछा है। और इसका जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड पांच का सही आंसर हो जाएगा ए, पतझड़ वन की प्रमुख वनस्पति हमारे यहाँ पाई जाती है हमारे देश में। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन इन्होंने पूछा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या का पुरुष स्त्री अनुपात क्या था? ठीक है, पुरुष अनुपात स्त्री का अनुपात क्या था, ये हमसे पूछा है।
एक हजार अनुपात नौ सौ चालीस था, या एक हजार अनुपात नौ सौ पैंतीस था, या एक हजार अनुपात नौ सौ इकतालीस था, या एक हजार अनुपात नौ सौ पचास था। मतलब पुरुष एक हजार थे, स्त्री नौ सौ चालीस, ये आंसर हो जाएगा। पुरुष एक हजार, स्त्री नौ सौ पैंतीस, पुरुष एक हजार, स्त्री नौ सौ इकतालीस, या पुरुष एक हजार और स्त्री नौ सौ पचास। और इसका सही आंसर क्या है फ्रेंड्स? इसका सही आंसर हो जाएगा ए, पुरुष तो एक हजार थे लेकिन अनुपात में उनके स्त्री कितनी थी? नौ सौ चालीस थी, क्योंकि अभी जब जनगणना हुई नहीं है, दो हज़ार ग्यारह का ही क्वेश्चन रिपीट करता है बार बार। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा वाला स्थान, ठीक है, जिसे माउंट निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ठीक है, असम में है, अरुणाचल प्रदेश में है, मिजोरम में है, मेघालय में है। और आठ का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, कहाँ पे है? मेघालय में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर, किस स्थान पर भारत के सातवें निर्यात संवर्धन क्षेत्र ईपीजी, ईपीजेड का गठन किया गया? हल्दिया, पारादीप, विशाखापत्तनम, तूतीकोरिन। इसका हमें सही आंसर बताना है और नौ का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, विशाखापत्तनम। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश की रेलवे लाइन निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत नहीं पड़ती? मध्य रेलवे के देखिए नहीं पड़ती, मध्य रेलवे के अंतर्गत नहीं पड़ती, पश्चिम रेलवे के अंतर्गत नहीं पड़ती, पूर्वी रेलवे के अंतर्गत नहीं पड़ती, या दक्षिण पूर्वी रेलवे के अंतर्गत नहीं पड़ती। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, किसके अंतर्गत नहीं पड़ती है? पूर्वी रेलवे के अंतर्गत नहीं पड़ती, लेकिन मध्य रेलवे भी आती है, पश्चिम रेलवे भी आती है और दक्षिण पूर्वी रेलवे भी आती है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि दंडकारण्य प्रोजेक्ट छत्तीसगढ़ के किस जिले में है? ठीक है, सरगुजा, सिवनी, बस्तर, सीधी। और इसका जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, ग्यारह का सही आंसर हो जाएगा सी, बस्तर में है दंडकारण्य प्रोजेक्ट छत्तीसगढ़ के। अगला क्वेश्चन है कि भाई जमशेदपुर किस नदी के तट पर बसा है? ठीक है, महानदी, गोदावरी, स्वर्णरेखा, गंगा। और इसका हमें सही आंसर बताना है और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, स्वर्णरेखा नदी पर बसा हुआ है कि तट पर जमशेदपुर। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड कि भारतीय मानक समय ग्रीनविच के पूर्व के निम्नलिखित में से किस देशांतर का समय है? ठीक है, तीस डिग्री, अड़सठ डिग्री या साढ़े बयासी डिग्री या सत्तानवे डिग्री। और इसका हमें सही आंसर बताना है और उसका सही आंसर हो जाएगा सी, साढ़े बयासी डिग्री का। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? लक्षद्वीप केंद्र शासित प्रदेश है, दमन द्वीप केंद्र शासित प्रदेश है, पादुचेरी केंद्र शासित प्रदेश है, नागालैंड क्या है? केंद्र शासित प्रदेश नहीं है, और दादरा और नगर हवेली भी केंद्र शासित प्रदेश है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी, इसका सही आंसर हो जाएगा कि नागालैंड क्या नहीं है? केंद्र शासित प्रदेश नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मचकुंड जल विद्युत परियोजना निम्न में लिखित में से किन राज्यों का संयुक्त उद्यम है? ठीक है, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश का है, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा का है, तमिलनाडु और कर्नाटक का है, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश का है। और इसका हमें सही आंसर बताना है। और पंद्रह का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश का ये संयुक्त उद्यम है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि जो राजस्थान राजस्थान की गंग नहर को पानी निम्नलिखित में से किस नदी से प्राप्त होता है? यमुना, ठीक है, और चंबल, सतलज, घगर। इसका हमें सही आंसर बताना है। और सोलह का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, सतलज नदी से प्राप्त होता है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन निम्नलिखित में से कहाँ की खानों से हीरा निकाला जाता है? ये सबको आपको पता ही होगा। ठीक है, गोलकुंडा, रत्नागिरी, पन्ना या जयपुर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा पन्ना से निकाला जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अट्ठारहवां क्वेश्चन, देखिए अट्ठारहवां अगर हम क्वेश्चन देखें तो विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी किस नदी के तट पर स्थित है? बहुत ही ज्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। ठीक है, ये गोदावरी, कृष्णा, तुंगभद्रा या पेन्नार। इसका हमें सही आंसर बताना है। और जो अट्ठारह का फ्रेंड सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, तुंगभद्रा नदी के तट पर विजयनगर की साम्राज्य क्या हम्पी बसी हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। राजस्थान की इंदिरा गांधी नहर जो है निम्नलिखित में से किस नदी से निकाली गई है? रावी, सतलज, ब्यास, गंगा, लूनी। तो इसका जो हमें सही आंसर है वो है बी, सतलज और ब्यास नदी से निकाली गई है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जो टोंडा जनजाति है वो कहाँ पाई जाती है? ये हमसे पूछा है। नागालैंड में पाई जाती है, झारखंड में पाई जाती है, नीलगिरी पहाड़ियों पर पाई जाती है या गुजरात में पाई जाती है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड वो हो जाएगा सी, कहाँ? नीलगिरी की पहाड़ियों पर पाई जाती है टोंडा जनजाति। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि प्राचीन बंदरगाह नगर, ठीक है, भृगुकच्छ निम्नलिखित में से किस नदी के मुहाने पर बसा हुआ था? ठीक है, अब नहीं है कावेरी, गंगा, गोदावरी, नर्मदा। इसका हमें सही आंसर बताना है। जो 22 का फ्रेंड सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, नर्मदा नदी के किनारे पे ये बसा हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में स्त्री पुरुष अनुपात में थोड़ी सी वृद्धि हुई थी, थोड़ी सी गिरावट आई थी, एकदम कमी आई थी, कोई परिवर्तन नहीं हुआ था। देखिए कितना खतरनाक क्वेश्चन है। और इसका जो सही आंसर हो जाएगा तेईस का सही आंसर हो जाएगा ए, थोड़ी सी वृद्धि हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत में कोयले के सबसे अधिक भंडार कहाँ पर हैं? भारत में, ठीक है, असम एवं झारखंड में है, झारखंड एवं उड़ीसा में है, पश्चिम बंगाल एवं उड़ीसा में है, छत्तीसगढ़ एवं पश्चिम बंगाल में है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, झारखंड एवं उड़ीसा में क्या है, भारत में कोयले के सबसे अधिक भंडार है। चौबीस का आंसर क्या हो जाएगा? बी। चलिए अगला हम क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत में अंतरराष्ट्रीय महत्व मुक्त व्यापार बंदरगाह कौन सा है? अंतरराष्ट्रीय महत्व मुक्त व्यापार विशाखापत्तनम बंदरगाह, कालीकट बंदरगाह, कांडला बंदरगाह या गोवा बंदरगाह? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा सी, गुजरात का कांडला बंदरगाह क्या है? अंतरराष्ट्रीय महत्व मुक्त व्यापार बंदरगाह है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हिमालय पर्वत एक मुख्य प्रकार है, ठीक है, ये पूछे किसका मुख्य प्रकार है? ज्वालामुखी पर्वत का, बलित पर्वत का, ब्लॉक पर्वत का, ठीक है, अवशिष्ट पर्वत का। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, बलित पर्वत का यह एक मुख्य प्रकार है। देखिए फ्रेंड्स, हम अगर क्वेश्चन करने शुरू कर देते हैं, लगातार क्वेश्चन करते हैं, कोई बातचीत हम क्लास में नहीं करते हैं, तो आपको चाहिए कि आप इस क्लास को लाइक कर दें और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दें ताकि वो भी इस क्लास का क्लास को एंजॉय कर सकें और अपने क्वेश्चन अच्छे करें। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड कि निम्नलिखित में से कौन सी हिमालय की चोटी असम में स्थित है? नंदा देवी, ठीक है, नामचे बारबे, धौलागिरी या केदारनाथ, ये हमसे पूछा है। कौन सी असम में स्थित है ये हमें बताना है। और जो 27 का फ्रेंड सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, नामचे बारवे जो है वह चोटी है, कहाँ? असम में स्थित है। चलिए वो कहाँ की है? हिमालय की चोटी है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं हमसे कि भाई निम्नलिखित कृषि उपज एवं उसके मुख्य उत्पादक क्षेत्रों के युग्मों में से कौन सा सही नहीं है? ठीक है, ये कहने जूट जो होता है पश्चिम बंगाल में होता है, ये जो चीनी होती है उत्तर प्रदेश में होती है, कॉफी जो होती है आंध्र प्रदेश में होती है, ये तिलहन जो होता है वो गुजरात में होता है। इसका हमें सही बताना। देखिए अगर हम जूट को देखें तो पश्चिम बंगाल में होता है, बिल्कुल करेक्ट है। अगर चीनी को देखें उत्तर प्रदेश में होती है, बिल्कुल करेक्ट है। कॉफी को देखें आंध्र प्रदेश में नहीं, ये बिल्कुल गलत है। तिलहन को देखें गुजरात में होता है, बिल्कुल करेक्ट है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, कॉफी आंध्र प्रदेश में नहीं होती है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत के टोपोग्राफिकल, ठीक है, मानचित्र किसके द्वारा तैयार किए जाते हैं, ये हमसे इन्होंने पूछा है। और इसका जो हमें सही आंसर बताना है, देखिए कि जियो, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा या आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा या सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा या national geographical survey of India के द्वारा ये तैयार किया जाता है। तो किसके द्वारा किया जाता है? तो हमें जो तीस का आंसर बताना है फ्रेंड वो हो जाएगा क्या, सी, सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा तैयार किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा है कि भारत का पावर प्लांट कहाँ स्थित है, ये हमसे पूछा है इन्होंने कि भारत का जो कॉपर पावर प्लांट है वो कहाँ पे स्थित है? नेवली में, ठीक है, केंद्रमुख में, उदयपुर में, ठीक है, मलजखंड में। तो इसका जो हमें सही आंसर, उसका सही आंसर बताना है, इकतीस का सही आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, मलजखंड में स्थित है। ठीक है, कहाँ पे स्थित है? मलजखंड में स्थित है भारत का कॉपर प्लांट। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जो कावेरी जल विवाद में निम्नलिखित में से, ठीक है, कौन सा राज्य सम्मिलित है? तमिलनाडु सम्मिलित है, महाराष्ट्र सम्मिलित है, गोवा सम्मिलित है या उपयुक्त में से सभी सम्मिलित है, ये हमसे पूछा है। और बत्तीस का फ्रेंड सही आंसर हो जाएगा, हो जाएगा ए, तमिलनाडु सम्मिलित है कावेरी जल विवाद में। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार, ठीक है, साक्षरता आंकड़ों के बारे में दिया गया निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, यह हमसे पूछा है। चलिए देखते हैं, ऑप्शन देख लेते हैं। देखिए पहला ऑप्शन इन्होंने दिया है कि जो महिला साक्षरों की संख्या पुरुष साक्षरों की से अधिक है या निरक्षर महिलाएं कुल निरक्षरों का तीन पांचवा भाग है, ठीक है, या अधिक साक्षरता दर वाले राज्यों की जनसंख्या वृद्धि दर कम है, या उपयुक्त में से कोई नहीं। और इसका हमें सही आंसर बताना है फ्रेंड, ठीक है। और क्वेश्चन आपने देख ही लिया है, तैंतीस का अगर हम देखें तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, महिला साक्षरों की संख्या है पुरुष साक्षरों से अधिक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य की साक्षरता राष्ट्रीय साक्षरता के औसत से अधिक है? महाराष्ट्र की, मध्य प्रदेश की, आंध्र प्रदेश की, उड़ीसा की। तो चौंतीस का फ्रेंड सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, वो हो जाएगा ए, किसकी? महाराष्ट्र की अधिक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन उन्होंने पूछा है अभी सरदार सरोवर निम्नलिखित में से किस राज्य में है? ठीक, मध्य प्रदेश में है, गुजरात में है, राजस्थान, महाराष्ट्र। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, गुजरात में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी नकदी फसल है? आलू है, चना है, रबड़ है या मक्का है? तो कौन सी नकदी फसल है ये आपको बताना है। और इसका जो सही आंसर हो जाएगा, छत्तीस का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, रबड़ क्या है, एक नकदी फसल है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि प्रसिद्ध पुष्कर झील निम्नलिखित में से किस शहर में है? उज्जैन, वाराणसी, मथुरा, अजमेर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, कहाँ पे स्थित है? अजमेर में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अड़तीसवां कि भाई निम्नलिखित में से कौन सा शहर दो राज्यों की संयुक्त राजधानी है? वे बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है, दिल्ली, चंडीगढ़, जम्मू या बंगलोर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चंडीगढ़ इसका सही आंसर हो जाएगा। बहुत हल्के हल्के क्वेश्चन कभी कभी रिपीटेड पूछ लेता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जनगणना 2011 के अनुसार अगर हम देखें, आंकड़ों के अनुसार देखें तो निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या वृद्धि दर सबसे कम है? ठीक है, गोवा नहीं जी, पश्चिम बंगाल नहीं है जी, कर्नाटक भी नहीं है, ठीक है, तो किसकी उपयुक्त में से कोई नहीं है, ठीक है, तो डी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध चिल्का झील स्थित है, ठीक है, कहाँ पे स्थित है? पश्चिम बंगाल में नहीं जी, उड़ीसा में, चलो अभी देख लेते हैं, महाराष्ट्र में, बिहार में, तमिलनाडु में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? उड़ीसा में स्थित है प्रसिद्ध चिल्का झील। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। इकतालीसवां फ्रेंड्स क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य ठीक है, तेंदु पत्ते का मुख्य उत्पादक राज्य है उड़ीसा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। इसका हमें सही आंसर बताना है और इकतालीस का सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, मध्य प्रदेश जो है वो तेंदु पत्ते का मुख्य उत्पादक राज्य है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, और ये आपको कमेंट बॉक्स में इसका जवाब देना है कि हमारी क्लास हमारी क्लास आपको कैसी लगी, उसका जवाब आपको क्वेश्चन का जरूर देना है कमेंट बॉक्स में। क्या कि निम्नलिखित में से किस नदी को, ठीक है, सांगपो नाम से भी जाना जाता है? गंगा, ब्रह्मपुत्र, नर्मदा, सिंधु। इसका हमें सही आंसर बताना है आपको, जरूर इसका कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर जरूर बताना है। और इस क्लास को अगर यह क्लास आपको पसंद आई हो तो लाइक करें और शेयर कर दें अपने फ्रेंड सर्कल में, ताकि वो भी इस क्लास को एंजॉय कर सकें, अपने क्वेश्चन सही करें। और ये क्लास आपको पसंद आई हो। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद दोस्तों।